अस्सलाम सर जी, कैसे हैं? फिर से वही बात, ठीक है, कुछ जॉब्स हैं पड़ी हुई है, मैं वीडियो नहीं बना सका। एक्चुअली मालूम है, सच में बताऊं तो रमज़ान के दिन में ना आ, दिन के टाइम में दिल ही नहीं करता कि वीडियो बनाओ। रोज़ा जब खोल लो, इत्मीनान से आदमी हो जाता तो फिर हाँ भाई चलो अब तो वीडियो बनाओ। तो इस वजह से ये ना बहुत सारी बहुत सारी अपडेट है मेरे पास, लेकिन मैं वीडियो सबका कंटिन्यू नहीं बना सकता। फिलहाल जितना मौका मिलता है कि हाँ भाई चलो लाओ एक दो बना दो तो बना देता हूँ। फिलहाल इसी तरीके का ये भी एक है, Office Boy और Office Girl, ठीक है ना, डायरेक्ट हायरिंग हो रही है, उसको देख लो, डिटेल वीडियो को डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है। और एक चीज़ और बता दूँ, जो लोग कहते हैं यार एड्रेस कहाँ है, नंबर कहाँ है, तो देखो कभी कभी बहुत सारी ऐसी चीज़ होती है जो वीडियो में बात करते करते मैं भूल जाता हूँ कि हाँ भाई ये भी बोलना है, ये भी बोलना है, ये भी बोलना है, लेकिन बात करते वक्त, वीडियो बनाते वक्त बहुत सारी चीज़ें ध्यान से निकल जाती है। तो अगर ध्यान से निकल गई, नहीं बता पाया कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में link पड़ा हुआ है, क्लिक कर लो, सब डिटेल पढ़ लो, मोबाइल नंबर भी है, जीमेल एड्रेस भी है, अगर नहीं बता पाए तो थोड़ा सा दिमाग लड़ाओ ना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके देख लिया करो मेरे भाई, ठीक है, आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगर वीडियो बनाया है तो इसे हवा में तो नहीं बनाया ना, ठीक है, उसका आपको डिटेल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही मिलेगा, या तो फिर मैं स्क्रीन पे चलाऊँ, ऐसे चलता रहे वीडियो के साथ साथ, contact on this number, contact on Gmail, this Gmail address. इतना टाइम नहीं होता कि मैं वीडियो अच्छे तरीके से बनाऊं और एडिटिंग करूं, ठीक है ना। जो जॉब्स पड़ी हुई उसका तो बना ही नहीं पाता, एडिटिंग कौन करेगा, ठीक है। एक दो हो तो चलो बना दो अच्छा सा खूबसूरत सा सजा के, टाइम पड़ा हुआ दुनिया भर का, टाइम नहीं है, ठीक है। और एक चीज़ और बता दूं, ये जो ऑफिस वाली जो जॉब है ना, Office Boy की, ये जो वीडियो बनाया है ये वो वाले नहीं है जो पहले मैंने वीडियो डाला था, वो अलग है, ये अलग है, ठीक है। और सबसे ज़रूरी बात, आप यहाँ पे मौजूद हैं तो भी अप्लाई करें, यहाँ मौजूद नहीं तो भी अप्लाई करें। उससे भी ज़रूरी बात, हो सकता है कि मैं फिर भूल जाऊँ किसी वीडियो में, जितनी भी जॉब इस टाइप की है जिसको मैं डायरेक्ट आप लोगों को देता हूँ कि भाई ये पकड़ो नंबर, ये पकड़ो कंपनी का डिटेल, जाओ बात करो, वहाँ पे कोई भी पैसा नहीं लगता और ना ही देना है, ठीक है। सौ रख दो, दो सौ रख दो, तीन सौ जमा करा दो, जाओ, नहीं करना। जहाँ पैसा लगता है मैं खुद बताऊंगा कि यहाँ हज़ार लगेगा, यहाँ बारह सौ लगेगा, यहाँ पंद्रह सौ लगेगा, यहाँ अठारह सौ लगेगा, मैं खुद बताऊंगा, ठीक है। देखो कंपनियों का जो कॉन्ट्रैक्ट होता है वो कई तरीके से होता है, मैं साफ साफ आज खुल के बता रहा हूँ, सुन लो ध्यान से। कंपनी की अगर रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा है, बहुत बड़ी, तो वो अक्सर क्या करती है, ठीक है, अगर लेबर कैटेगरी की, लेबर कि यार हमको तो बस लेबर का काम कराना है, हेल्पर कैटेगरी का कोई भी बंदा चलेगा, और कॉन्टेक्ट क्वान्टिटी बहुत ज़्यादा है, तो वो इस चक्कर में नहीं पड़ती। वो क्या करती है, पूरा का पूरा प्रोजेक्ट उठा के दे देती है कंसल्टेंसी वालों को, ऑफिस वालों को दे देती है, ठीक है, कि भाई ये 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 टर्म्स एंड कंडीशन मेरा है, इतनी ड्यूटी है, ये ये काम करना है, आप आदमी ढूंढ के लाके हमको दो, ठीक है।
उसका कोई भी पैसा कंपनी चार्ज नहीं करती है, कंपनी चार्ज नहीं करती है, ठीक है ना। वो काम उठा के दे देती है कंसल्टेंसी वाले को, कंसल्टेंसी वाले हाथों हाथ उस काम को ले लेते हैं, ठीक है ना। एक कंपनी अगर है तो उसके पीछे दस कंसल्टेंसी वाले पड़े रहते हैं। क्यों पड़े रहते हैं? कि भाई अगर इस कंपनी का काम हमको मिल गया, हम आदमी ढूंढ के ला के इसको दे देंगे तो हम कैंडिडेट से सर्विस चार्ज लेंगे। यही फायदा है कंसल्टेंसी का, ठीक है ना। आपको मैं एक चीज बता दूं, आपने देखा होगा, बहुत सारे, देखा क्या होगा, अक्सर ही लोग मुझे खुद मेल करते हैं, कहते हैं कि भाई इमरान भाई कोई ऐसा काम बताओ जो इंडिया से ही हमको एम्प्लॉयमेंट वीजा मिल जाए, ठीक है। अब मिलता भी है, मैं ये नहीं कहता कि नहीं मिलता, मिलता है। तो इंडिया से एम्प्लॉयमेंट वीजा जिसको चाहिए उसका सीन क्या है कि यहाँ पे कंपनी जो है कॉन्ट्रैक्ट उठा के किसी एजेंसी को दे दिया, वो एजेंसी यहाँ दुबई में मौजूद हो या दिल्ली में मौजूद हो या कलकत्ता में मौजूद हो या मुंबई में मौजूद हो, कहीं भी हो, एजेंसी को दे दिया। एजेंसी क्या करती है कि कंपनी के पूरे आदमी को जो इंटरव्यू लेंगे, पूरे नहीं, जो इंटरव्यू लेंगे, एचआर हो गया, तीन चार टेक्निकल बंदे हो गए, वो कंपनी का वो आदमी जो बंदा सिलेक्ट करेगा, ठीक है ना, वो कंसल्टेंसी वाले के खर्चे पे, कंपनी नहीं भेजती है, कंसल्टेंसी वाले जिन्होंने ये प्रोजेक्ट लिया हुआ है, अगर क्वांटिटी बहुत बड़ी है तो ये आ, अपने खर्चे पे कंसल्टेंसी वाले कंपनी को आदमी को बुलाते हैं, होटल में रखते हैं, खिलाते पिलाते हैं, उनको जो भी चीज़ चाहिए खुश होने के लिए, ठीक है, हर चीज़ नहीं बताई जाती वीडियो पे, खुश होने के लिए जो चीज़ चाहिए <laughs> वो उनको प्रोवाइड करते हैं। मैंने देखा है भाई, मैंने झेला भी है, मैंने भी कई कंपनियों का इंटरव्यू करवाया है ना, बड़ी डिमांड होती है अलग अलग। खैर छोड़ो, जाने दे, बात बात दूसरी तरफ चली जाएगी। वो चीज़ हो गया, प्लस उनका आने का खर्चा, ठीक है, उनको फिर वापस भेजने का खर्चा कौन उठाता है? ये एजेंसी उठाती है, समझ में आ गया। जिसने उस कंपनी के एचआर को और जो आदमी सिलेक्ट करेगा टेक्निकल बंदा, उनको बुलाया है, वो खर्चा उठाती है। अरे अब आप मुझे बताएं, एक कंसल्टेंसी वाला किसी को अपने खर्चे पे दुबई से इंडिया बुला रहा है, फिर उसको रख रहा है, खिला रहा है, पिला रहा है, उसको जो जरूरत चाहिए खुश होने के लिए उसको दे रहा है, फिर वापस उसका टिकट करके भेज रहा है फ्री में, वो खर्चा कहाँ से आएगा? आपसे निकलेगा, ठीक है। फिर वो आदमी इकट्ठा करेगा, इंटरव्यू होगा, कंपनी तो पैसा नहीं ले रही वीजे का, ठीक है ना, लेकिन इसने जो खर्चा किया वो कहाँ से आएगा? वही होगा। फिर बंदा जब ऑफिस में आएगा, इंटरव्यू देगा, इंटरव्यू में सिलेक्शन हो गया, कंपनी ने तो एचआर को अथॉरिटी दे दी है कि भाई आप जो बंदा सिलेक्ट करोगे हम इसका वीज़ा प्रोसेस में डालेंगे, कंपनी ने ही एचआर को ये पावर दे रखा है। एचआर बैठा हुआ है, इंटरव्यू लिया, सिलेक्शन किया, ठीक है ना, जो बंदा उसको अच्छा लगा, हाँ भाई ओके, उसको एम्प्लॉयमेंट वीज़ा दे दिया। तो वहाँ भी एम्प्लॉयमेंट वीज़ा फ्री नहीं मिलता सर जी, वहाँ का ऑफिस का सर्विस चार्ज लगता है। दिल्ली हो, कलकत्ता हो, चेन्नई हो, मुंबई हो, मद्रास हो, कहीं भी पता कर लो, ठीक है, ऑफिस का सर्विस चार्ज लगेगा ही लगेगा। ऑफिस वाले पागल नहीं है जो अपने जेब से खर्चा करके दुबई से आदमी बुलवाएं, फिर इंटरव्यू दिलवाएं, फिर उसको वापस भेजें। कोई किसी का ना मामू लगता है, ना खालू लगता है, ना दोस्त लगता है, कोई नहीं है, ठीक है ना। तो एजेंसी चार्ज करती है। तो जितने भी लोग ऐसे हैं इस टाइप का, चुप रहो बेटा, जितने भी लोग इस टाइप के हैं कि सर जी हमको दुबई से ही, इंडिया से ही एम्प्लॉयमेंट वीज़े पे जाना है, सर जी आपको दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता जहाँ भी आपको नज़दीक पड़े वहाँ जो बेहतर एजेंसी हो पता करो, वहाँ जाओ। उनके पास जो कंपनी के एचआर आके इंटरव्यू लेते हैं, सिर्फ वहीं से आपको इंटरव्यू पक्का वीज़ा मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट, और कहीं से नहीं मिलेगा। और अगर सोच रहे हो कि हम यहाँ बैठे रहें, कंपनी दुबई से कोई हमको कॉल करे, कॉल करके हमारा इंटरव्यू ले ले, उसके बाद हमको एम्प्लॉयमेंट वीज़े दिए दे, ऐसा भी होता है। लेकिन फिर आपके अंदर में जो क्वालिटी होनी चाहिए ना, मैं क्या बोलूँ, ठीक है, होता है ऐसा, क्वालिटी चाहिए, आदमी उतने पावरफुल चाहिए। अब औकात कुछ नहीं है और सपना बड़ा बड़ा देख के बैठे हैं तो नहीं होगा, आपको यहाँ आना पड़ेगा विजिट वीजे पे, ठीक है ना। तो ये एक टॉपिक था जो अक्सर लोग, चुप रहो बेटा, अक्सर जो लोग इस चीज़ को रिपीट करते हैं, इसीलिए मैंने बोला इस चीज़ को, ठीक है ना, ताकि लोगों को समझ में आ जाए। और यहाँ पे क्या सीन है मैं बता दूं, कंपनी को चाहिए अगर एक आदमी कि भाई हमको ये एक ही आदमी इस काम के लिए चाहिए, तो दस आदमी उसके जो ऑफिस में आके खड़े हो जाएंगे। तो अब मुझे एक चीज़ बताएं, जो उसको चाहिए एक आदमी, ऑफिस में जाके आके खड़े हो गए दस आदमी, तो फिर वो इंडिया वाले को फ़ोन करके उसका इंटरव्यू लेके उसको डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट वीज़ा देके क्यों बुलाए? या तो आप हो बहुत पावरफुल, कंपनी वाले को पता हो कि यार उसको बुलाओ वो अकेले ही पूरा मैदान जीत लेगा, अगर इतनी क्वालिटी है आपके अंदर तो जरूर देगा, नहीं है फिर भी चाहिए तो बैठे रहो वहीं, नहीं मिलेगा। दिल्ली मुंबई वाले जो ऑफिस है वहाँ का रुख करो, ठीक है मेरे भाई। और भी बहुत सारी चीज़ें थी, ठीक है ना, ये हो गया। और दूसरी चीज़ें हैं कि यहाँ भी कंसल्टेंसी के थ्रू काम होता है। आ, बहुत सारे ऐसे कंपनीज हैं जो अपना पूरा प्रोजेक्ट उठा के यहाँ पे जो कंसल्टेंसी मौजूद है इंटरनली काम करती है यूएई के अंदर में, यूएई के अंदर में ही जो आदमी मौजूद है उनका उनका प्रोजेक्ट देती है, भाई ये ला के हमको दे दो, तो भी कंसल्टेंसी वाले वो वो आदमी चुन चुन के हर जगह से उनको अपने इंटरव्यू लेके कंपनी देती है, उसका भी वो सर्विस चार्ज लेती हैं। कुछ कंपनियों की सीट कम होती है, जिनके पास सीट कम होती है वो कहते हैं ज़्यादा आदमी तो नहीं चाहिए हमको, एक काम करो सबको बुलाओ, पाँच दस आदमी आठ जो भी हैं यही इंटरव्यू हम लोग ले लेंगे, ठीक है ना। तो वो फिर कंपनी वाले जो उनका एचआर है वो खुद इंटरव्यू अटेंड करता है, उसमें किसी कंसल्टेंसी का दखल नहीं होता है, ठीक है। तो वो डायरेक्ट इंटरव्यू कंपनी वाले खुद लेते हैं, इसमें सर्विस चार्ज नहीं लगता है, ठीक है ना। समझ गए मेरी बात। अगर कंसल्टेंसी इन्वॉल्व हुई तो आपको सर्विस चार्ज देना ही देना है, ठीक है। और अगर आप चाहते हैं कि कंसल्टेंसी इन्वॉल्व ना हो तो भाई साहब आपको खुद तैयारी करनी पड़ेगी। यूट्यूब पे वीडियो देखते हो, रील्स देखते हो, हंसी मजाक वाला वीडियो देखते हो, उससे बेहतर है कि थोड़ा सा इंटरव्यू की तैयारी कर लो, बेसिक इंटरव्यू की, ठीक है ना, सेल्फ इंट्रोडक्शन की, कैसे कैसे क्या क्या क्वेश्चन पूछते हैं, कैसे क्या उसका आंसर दिया जाता है, उसमें से उनका नाम हटा के अपना खुद का नाम लिखो, उसी क्वेश्चन को कॉपी पे लिखो बार बार। वीडियो देख देख के सोचो कि हम याद करें ना, याद नहीं होगा, समझ में आ गया। उसको उसको आप कॉपी में लिखें, ठीक है ना, एक लाइन लिखो, फिर दो लिखो, फिर तीन लिखो, जब तीन चार बार लिखोगे ना फिर वो चीज़ आपके जहन में बैठ जाएगा, हाँ ये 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 ऐसे है, ठीक है ना। जब वो लिखते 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 आपको याद हो जाए, मैं लिखना इसलिए बोल रहा हूँ कि लिखोगे तो याद होगा, वीडियो देखोगे अच्छा अच्छा अच्छा, वो निकल जाएगा, नहीं बैठेगा दिमाग में, ठीक है ना। लिखो, जब आपको लिखते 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 जो आज दस कॉमन क्वेश्चन है बेसिक इंटरव्यू के, बहुत सारे यूट्यूब वीडियो पड़े देख लेना, सब कॉमन ही है। उसके बाद क्या करना, नेक्स्ट प्रोसेस, शीशे के सामने खड़े हो, क्वेश्चन को खुद दोहराओ और आंसर भी खुद दो, ठीक है। और देखना कि कहीं आंसर देने में आप रोकते नहीं रहे हो, बीच में रोकना नहीं है। अगर पूछा what is your name, sir my name is Mohammad Imran, ये स्पीड, ठीक है ना। अगर पूछा what is your name, sir my name my name Mohammad Imran, गया, खत्म कहानी इसकी। ये रुकना नहीं है, ये हिचकिचाहट नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो भाई इधर उधर का वीडियो देखने से बेहतर है कि अगर आने का प्लान है और आपके पास पैसा नहीं है कंसल्टेंसी को देने का, नहीं देना चाहते फालतू पैसा किसी को, तो ये तैयारी कर लेना जो मैं बता रहा हूँ बेसिक इंटरव्यू की, ठीक है ना। ये अगर कर लोगे तब तो ठीक है, अगर नहीं करोगे तो फिर मुश्किल है कि डायरेक्ट कोई कंपनी आपको हायर करे, आपको किसी न किसी कंसल्टेंसी के थ्रू ही जाना पड़ेगा। समझ गए मेरी बात? बात तो बहुत सारी है, बोलेंगे वीडियो बड़ा लंबा हो जाएगा, ऑलरेडी दस मिनट के ऊपर चला गया है, ठीक है। फिलहाल ये Office Boy वाला देख लो, फिर से बता दे रहा हूँ, कोई फ्री है, कोई पैसा नहीं देना, सौ डेढ़ सौ तीन सौ कुछ बोलेगा रखना रखना नहीं है, ठीक है। पैसे वाला काम आता है, मैं खुद बताता हूँ, ठीक है सर।